केजी क्लास, गुड़ मॉर्निंग, आज हम मैथ करेंगे प्री प्राइमर ए इसमें आपको बताना है कि बिग कौन है, जिसे एलिफेंट बोल्डरा, आएम बिगर, और एंट बोल्डरी, आएम स्मॉलर, तो आपको इसमें बताना है कि आपके नीचे जो पिक्चर दी गही है, सेकिंड लाइन में, विच इस बिगर वान, पुट टिक, जो बिगर है, उस तो करना है, देखे ये तो है एपल और ये है वाटर्मेल तो इसमें, वाटरमेलन को टिक करना है, यो तिक हुटा सुंदर लगाना इसमें ग्री सा में, उसमें आपके पास D. बॉल्स हैं, एक बॉल बिग है, उसमें आपको ङृं कलर करना है और यह जो small ball है यह small है इसमें आपको no no sorry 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 यह जो big ball है इसमें red color करना है और यह जो small है इसमें green color करना है राइट चलिए अब हम next page पर चलते हैं यह next page है हमारा इसमें हमें long and short बताना है long means लंबी और short means छोटी जैसे कि आपकी आपके हाथ की बीच वाली उंगली long होती है और आपकी जो सबसे पहली फिंगर होती है वह small होती है ऐसे ही आपका हैंड बड़ा होता है और लिप छोटे होते हैं ऐसे ही आपकी बोड़ी आपको करना क्या है राइट एल फॉर लॉंग एंड वान एस फॉर शॉर्ट जो चीज़े लंबी है लॉंग है उनके लिए आपको एल लिखना है मेरे वाली बुक में जोड़ा सुन्दर नहीं लिखा हो है आपको सुन्दर सुन्दर लिखना है ठीक है तो यह लॉंग लग रहा है तो हम टूथब्रश के पास एल लिखेंगे और की छोटी है तो स्मॉलर है एस लिखेंगे राइट समझ में आया है ना नेक्स चलिए कलरदा ऑबजेक्ट लॉंग ऑबजेक्ट ग्रीन एंड शॉर्ट अबजेक्ट ब्ल्यू और इसमें आपको लॉंग यह देखें अभी मुझे तो यह वाला लॉंग लग रहा है यह वाला यह जो लॉग है लकडी का लॉग है यह तो लॉंग है इसको आपने ग्रीन कलर में करना है और यह जो बैंग है स्कूल बैंग यह शोट है तो इसको हमें करना है ब्ल्यू कलर में कलर करना है यह आज एक करने को ही है तो आपका यह जल्दी सी हो जाएगा इंज्वाइए करके करना ठीक है अगर आज नहीं होगा तो कल कर लेना ओके नेक्स चलते हैं टाल चोटा मतलड़ कि त Beetaz को क्यों और रोल बतया के लिए यह एल्दी सब्सक्क्राइब दोनों में चीजजे नेक्स में रखी है आउलन से लुक यह से लूग актив में ध्यूलर और पौदवर, साई and the right T for tall and S for short जो tall चीज़े हैं उनके लिए T लिखना है और जो short चीज़े हैं उनके लिए S लिखना है अभी हम next में देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ी building है बड़ी building है डबल स्टोरी building है और काफी long है ये tall है ये building और ये जो है ये हट है हट short है तो इसके short के पास हम short लिखेंगे S लिखेंगे और ये जो building टाल है इसके लिए हम T लिखेंगे next है color का longer pencil red and shorter pencil blue अभी दो pencils हैं आपको देखिए इन दोनों pencils में से आपको जो first one pencil है जो पहली pencil है वो short है और shorter pencil में हमें blue color करना है इस pencil में ये shorter है और ये longer है देख लो आपको भी देखने में लग रही है shorter और longer longer means taller means longy longy जो है ये second है और first pencil जो है वो shorter है तो shorter pencil में आपको blue color करना है और ये जो longer pencil है ये जो longer है इसमें आपको red color करना है और संदर-संदर color करना चलिए next page पर चलते हैं heavy and light heavy का means क्या होता है भारी आप कभी-कभी एक ball उठाते हो वो काफी भारी होती है और एक वो plastic की पच्छोटी सी ball उठाते हो बहुत हलकी सी होती है तो जो heavy भारी होती हो उसको हम heavy बोलते हैं और जो हलकी होती हो से हम lighter बोलते हैं यह देखे कि यहां पर सीसा पर आप बैठ कर जूला लेते हो अगर आप सीसा पर एक साइड में बैठे हो तो आपके दूसरी साइड में अगर कोई मोटा बच्छा बैठ जाता है तो आप ऊपर उठ जाते हैं तो यह क्या होता है कि जो light देखे थोड़ा नीचे भी है और यह जो है यह मैच बॉक्स है माचिस का माचिस की डिबिया है इसमें वजन कम होता है तो यह lighter है और इसलिए उपर की और है तो आप वजन कैसे करते हैं आपको उठाने से पता चल जाता आप दोनों हाथों में अलग-अलग जब कोई चीज हाथ में प्लेट लेंगे और एक हाथ में कटोरी और फिर दोनों को उठा के ऐसे उपर नीचे करके चेक करें तो आपको पता लगेगा आपकी चपल lighter है और ममा की चपल heavier है तो इस तरहें बहुत सारी चीज़ें होती हैं घर में जिनको आप उठा कर experience कर सकते हो आप pencil और rubber का भी कर सकते हो आप zometry box और rubber भी कर सकते हो है ना आप math की book और math की notebook उठाएंगे तो math की book जो है वो heavier रहेगी और math की notebook lighter रहेगी तो इस तरहें से यह आपको feel करना है next है हमारे पास right h for heavier and l for lighter ऐसा क्यों बोलते हैं कि h लिखे heavier के लिए क्योंके box में heavier तो हम पूरा नहीं लिख सकते हैं उसका first letter लिख देते हैं और lighter means lighter का first letter l है तो इसमें हम l लिख देंगे अब देखिए एक साइड में bucket है और दूसरी साइड में ball है तो आप समझ ही सकते हो कि bucket में तो पानी भी है और यह तो 10-15 लिटर पानी है तो यह तो बहुत ही heavier है आप उठा भी नहीं सकते और ball तो बहुत ही light होती है तो हम bucket के पास जो box है उसमें H लिखेंगे और जो ball के पास box है उसमें L लिखेंगे next है यह apple है और I think round round something apple ही जैसा खुछ लग रहा है और दूसरे साइड में tomato है तो देखिए apple जो है वो heavy होता है बड़ा भी है bigger भी है और heavier भी होगा और तो इसमें yellow color करना है I think orange दिखाया होगा फिर इन्होंने और यह जो lighter है इसमें आपको red color करना है मिसके orange जो है वो heavier है और tomato जो है वो lighter है next चलेंगे thick and thin इसमें आपको thick कौन सा है और thin कौन सा है यह नि मोटी चीज़ कौन सी है और पतली कौन सी है जैसे कि यह first candle जो है यह काफे मोटी है यह thicker है और second candle जो है यह thinner है पतली सी है तो यह thin है और जो मोटी मोटी है वो thick है इसके बाद हमें next question में करना है color the thick object red and thin objects blue अब हमारे पास यहां पर यह जो दो objects दिये गए है यह देखे इनको आप ले लीजे इन में से thick कौन सा है उपर वाला thick है और नीचे वाला thinner है तो थिक वाले में आपको red color करना है जो इसमें आपको blue करना है ऐसी ही इसके side में two pencils ती गहीं एक thick pencil है और यह thick pencil है इसमें आपको red color करना है नीचे वाली पड़े वाली में और जो यह पतले वाली है thinner है इसमें आपको blue color करना है right, next question है, tick the thick object and cross the thin object, इसमें आपको यह बताया गया कि जो thick object है, उसमें right का निशान लगाना है, और जो thinner है, पतला है उसमें आपको cross का निशान लगाना है, तो tree automatically हमें दीगी रहा है, कि जो tree है, यह first tree जो है, यह काफी thick है, इसमें हमें tick करना है, और यह जो हमारे पास palm tree है, यह thin है, इसे हमें cross करना है right, आपको समझ में आगे बीच वाले question में color करना है और नीच वाले question में tick cross करना है next है near and far देखी, near means नजदीक और far means दूर कुछ चीजी हमारे पास होती है जिसे आप जब मैम के पास बैठी होती है तो आप नसदीक होती है, near होती है और कुछ बचे जो last bench पर बैठी होती है वो far होती है जो first bench होता है, वो मैम के पास होता है nearer होता है और जो last वाला bench होता है वो farthest होता है तो यह इसके लिए भी हम जैसे अभी हम ये अभी हमारे से दूर है, अब मैं जब जूम करती हूँ तो ही हमारे नियर हो जाता है राइट ये देखिए, रैबिट जो है इसमें रैबिट देख रहे हैं इसमें रैबिट फार्डेस्ट है क्योंकि फार है, ये देखे ये आप इसको लाइन पर पहुंचना था ये जो लाइन है, जहां पर टॉर्टाइस पहुंचा ये पतली सी लाइन है इनकी रेस में से क्रॉस करना था तो टॉर्टाइस जो है, वो लाइन पर पहुंच गया है वो लाइन के नियर है और जो रैबिट है, वो फार्दर है तो I am far from finishing line और टॉर्टाइस कहता, I am near the finishing line राइट, इसके बाद है, आपको करना है राइट एंड फोर नियर एंड फोर फार जो नस्दीक है चीज़े हैं, उसके लिए नियर लिखना है और जो दूर हैं, उसके लिए फार लिखना है देखिए अभी आपको यह देखना ही है कि इसमें क्या-क्या नस्दीक है और क्या-क्या दूर है तो यह गर्ल से कौन सा नस्दीक है आपको किसे-किसे को मैच करना है यह गर्ल है, गर्ल के नस्दीक कौन सा है यह वाली बॉल, जो first बॉल है यह जो pink वाली बॉल है, यह girl के nearer है, और यह जो blue वाली बॉल है, यह farthest है, तो आपको farthest वाली में F लिखना है, blue वाली में इसमें F लिखना है, और इसमें आपको N लिखना है, I think आपको समझ तो आ रहा है न, कोई दिक्कत तो नहीं, अगर दिक्कत आई तो मुझे बता न, म फिर से भी आपको करवाँगी, ठीक है, next है, color the near fish, green and the far fish, red, आपको दो fish दी गई है, अब आपको यह देखनी है, कि जो near वाली fish है, उसको green करना है, और जो far वाली fish है, उसको red करना है, देखे, boy है यहाँ, पेड की नीचे boy खड़ा है, इस boy की नस्दीक कौन सी fish है, यह वा करना है, green color करना है, और यह वाली fish जो है, तो बहुत छोटी भी दीख रही है, दूर होने के कारण हमें, चीज़े छोटी दिखाई देती है, तो इसमें red color करना है, मेरी picture थोड़ी clear नहीं है, इस वाली picture में थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन ऐसा करने से फूरा समझ में आता ह यह वाली जो फिश है, इसको रेट करना है, राइट, नियर एंद फार, मींस निरेस्टीक और दूर, आपको कोई जरूरी नहीं कि सारी वीडियो एक ही दिन में देखें, आप इसको बार बार देखें, कि हर वर्ड का मीनिंग आपको एक दम से नहीं आद होगा, यह आपको एक टू टेन टाइमस निकने पड़ेगी, अभी एक ही दिन में नहीं देली इसको देखिएगा, फिर आपको इन वर्ड की मीनिंग पता चल जाएंगी, अब हम करेंगे नेक्स पेज, इंसाइड एंड आउट साइड, इंसाइड मींस अंदर, और आउट साइड मींस बाहर, तो यहां पर आपको बताना है कि इनसाइड में कौन सी चीज़े हैं और बाहर कौन सी चीज़े हैं, देखिए यह जो रैक है, यह बुक्स इनसाइड में रखिए हैं, किताबें जो हैं अंदर हैं, किसके अंदर हैं, रैक के अंदर हैं, अलमीरा के अंदर हैं, लेकिन यह व तो इस वाले बॉक्स में हम तिक करेंगे लेकिन यह वाला एपल किसी चीज में नहीं रखा है यह ओपनी रखा है खुले में फर्ष पर रखा है इसलिए हम इसमें तिक नहीं करेंगे नेक्स्ट है नेक्स्ट कॉश्चन में है ऐसलिएए और उस वेन को उसलिए और उसलिए को क्रोस करना है जिसमें पर्ष जो है वो जान करेंगे और इसमें जो ड्राइवर है वो बाहर है इसलिए हम इसे क्रॉस कर देंगे क्योंकि इंसाइट नहीं है राइट चले अभी नेक्स्ट पेज पर चलते हैं More and Less